आप देख रहे हैं एस टी एस न्यूज।
कानूनी तरीके से लड़ूँगा बिटकॉइन विवाद के बीच नाना पटोले का बीजेपी पर वार। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में मतदान के बीच बिटकॉइन को लेकर सियासत तेज हो गई है। वोटिंग से ठीक एक दिन पहले बीजेपी ने इस मामले को लेकर एनसीपी शरद पवार गुट के सांसद और महाराष्ट्र कांग्रेस के प्रमुख नाना पटोले पर क्रिप्टो करेंसी स्कैम के आरोप लगाए। वहीं इस पर नाना पटोले की प्रतिक्रिया सामने आई है। नाना पटोले ने बीजेपी के आरोपों पर पलटवार करते हुए कहा कि वे अपने खिलाफ फर्जी आरोपों से लड़ने के लिए कानूनी रास्ता अपनाएँगे। भंडारा ज़िले में मतदान के बाद संवाददाताओं से बातचीत में पटोले ने कहा कि वह किसान है और उनका बिटकॉइन से कोई लेना देना नहीं है। क्लिप में मेरी आवाज़ नहीं, नाना पटोले ने भी बीजेपी के आरोपों को खारिज करते हुए ये भी कहा कि क्लिप में जो आवाज़ है वो मेरी नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मेरी आवाज़ पहचानते हैं। इसी तरह आरोप लगाने वाले रविंद्र पाटिल एक आईपीएस अधिकारी हैं। कानूनी लड़ाई लड़ेंगे। कांग्रेस नेता ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि वह मतदान से पहले बीजेपी ऐसी चालें चल रही है। उन्होंने कहा कि कथित रूप से फर्जी आरोप लगाने के मामले में बीजेपी नेता सुधांशु त्रिवेदी और अन्य के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है और मानहानि का मुकदमा दायर किया जाए। बीजेपी ने लगाया आरोप। दरअसल बीजेपी ने मंगलवार 19 नवंबर को नाना पटोले और एनसीपी एसपी नेता सुप्रिया सुले के कथित वॉइस नोट साझा कर आरोप लगाए कि महाराष्ट्र चुनावों को प्रभावित करने के लिए बिटकॉइन को नकदी में बदलने का प्रयास किया जा रहा है। मंगलवार को बीजेपी प्रवक्ता सुधांशु त्रिवेदी ने दावा किया कि इस घटनाक्रम ने विपक्षी महाविकास आघाड़ी एमवीए का पर्दाफाश कर दिया है। सुप्रिया सुले ने दर्ज कराई शिकायत। वहीं सुप्रिया सुले ने आरोपों से इनकार करते हुए कहा कि उन्होंने इनके खिलाफ निर्वाचन आयोग और साइबर अपराध विभाग में आपराधिक शिकायत दर्ज करवाई है।